हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार के सातवें चरण के शिक्षक भर्ती को लेकर और यहाँ पर हम बात करेंगे प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर, क्योंकि आप सभी लोग को पता है कि कल जो है सुप्रीम कोर्ट ने बीएड वालों को यहाँ पर प्राइमरी से जो है बाहर कर दिया है और जैसे सुप्रीम कोर्ट ने एनसीटी का जो अधिसूचना है उसको रद्द कर देता है, तुरंत जो है आपके बीएड वाले हैं जिनका सीटेट पेपर वन है, मतलब प्राइमरी का है, आप लोगों का यहाँ पर रद्द जो है हो जाता है। और आप सभी लोग पता है कि बिना पात्रता एग्जाम क्वालिफाई किए आप लोग यहाँ पर बीपीएससी प्राइमरी टीचर के लिए कैसे यहाँ पर एलिजिबल होंगे, तो इसको लेकर यहाँ पर बात करेंगे। और जो आपके बिहार की शिक्षक भर्ती है उसमें देखिए बड़ा बदलाव जो है आपको देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो बोल रहे हैं कि ये जो आपकी बिहार के सातवें चरण की शिक्षक भर्ती प्रक्रिया है ये आपकी चल रही है, इसलिए यहाँ पर क्या है कि जो आपके सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है वो यहाँ पर लागू नहीं होगा। बाकी जो डीएलएड के कैंडिडेट हैं, जो आपके बीपीएससी टीचर का Exam Date अनाउंस किया गया है चौबीस तारीख से, तो जो डीएलएड के कैंडिडेट हैं उनका यहाँ पर मानना है कि पटना हाईकोर्ट से आपका स्टे का ऑर्डर जो है वो आपका आ जाएगा। बाकी जो बीएड अभ्यर्थी हैं या फिर जो बीएड के पक्ष में है उनका यहाँ पर मानना है कि बिहार सरकार अपने विशेषाधिकार का यहाँ पर पालन करेगी और बीएड कैंडिडेट को यहाँ पर प्राइमरी में जो है वो शामिल करेगी, उनको यहाँ पर बाहर नहीं करेगी। तो इन सभी चीज़ों को लेकर बात करेंगे। बाकी इसके अलावा जो आपके Exam Date है, बहुत सारे लोगों का मानना है कि Exam Date आपका आगे बढ़ेगा या फिर जो है वो आपका कैंसिल होगा। तो देखिए कैंसिल नहीं होगा, लेकिन हाँ मैक्सिमम चांस बने कि आप लोगों का Exam Date जो है वो आपका आगे जो है बढ़ सकता है। बाकी देखिए जल्दीबाजी में कुछ भी करना सही नहीं है, क्योंकि राजस्थान में भी इसी तरीके से हुआ था, बीएड वाले भी प्राइमरी का एग्जाम दिए, लेकिन जब नौकरी की बात आई तो बीएड वाले प्राइमरी से जो है यहाँ पर बाहर हो गए। तो इन सभी चीज़ों को लेकर बात करेंगे। जो आपके कल के ऑर्डर कॉपी है उसको हम यहाँ पर देखेंगे। हम कैसे बोल रहे हैं कि जो बीएड वाले हैं उनका यहाँ पर प्राइमरी का सीटेट पेपर वन जो है वो आप लोगों का कैंसिल होता है। बहुत सारे लोगों का मानना है कि क्या ये नियम राजस्थान के लिए ही लागू रहेगा फिर पूरे भारत के लिए, तो उसको लेकर, और बाकी जो आपकी बिहार की प्राइमरी टीचर की भर्ती है उसको लेकर आपकी Exam Date वगैरह को लेकर हर एक चीज़ को लेकर एक एक करके जो है हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। बता दें बाकी यदि आप इस प्लेटफॉर्म पर नए होंगे तो Right to Education Sonbhadra को आप यहाँ पर सब्सक्राइब जो है कर कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पर क्या है कि जो आपके कल सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया था तो आप ये ऑर्डर कॉपी जो है वो देख सकते हैं, बाकी आप लोग देख लिए होंगे। बाकी अभी तक जो है आप ऑर्डर कॉपी नहीं देखे होंगे तो इसे हम जो है वो भेज दिए हैं। यहाँ पर देखिए क्या है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यहाँ पर बोला गया है कि जो बीएड कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पर प्राइमरी में शामिल करने को लेकर जो भी सुप्रीम कोर्ट मतलब जो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट के तरफ से जो बीएड वाले हैं उनको यहाँ पर प्राइमरी में शामिल कर मतलब जिस भी तरीके से किया गया था उसके संबंध में जो भी आपका अधिसूचना जारी किया गया था, जो भी आपके कानून था, यहाँ पर जो आपके संविधान का कानून है उसके यहाँ पर अगेंस्ट है। मतलब यहाँ पर क्या है कि गलत तरीके से बीएड वालों को प्राइमरी में जो है वो शामिल किया गया था। ऐसा जो है वो कल के सुप्रीम कोर्ट का जो है आपका जो निर्णय है उसके जो आपके ऑर्डर कॉपी है उसमें जो है इस चीज़ को आपका मेंशन किया गया है। बाकी आगे यहाँ पर हम चलेंगे बीएड वालों का सीटेट पेपर वन को लेकर। तो देखिए दो बैच, दो बैच का मतलब यहाँ पर यह है कि जो आपका सीटेट 2022 में हुआ था और जो अभी आपका 2023 में होगा, 20 अगस्त 2023 का होगा, तो जितने भी ये दो हैं 2022 वाले और जो अभी सीटेट का एग्जाम देंगे 20 तारीख को, तो आप लोग बीएड अभ्यर्थी हैं और आप लोगों का यहाँ पर सीटेट पेपर वन है तो आप लोगों का यहाँ पर जो है वो आपका रद्द होता है। क्योंकि यहाँ पर हम कैसे बोल रहे हैं रद्द होता है, क्योंकि आप यहाँ पर देखेंगे ये जो आपका सीटेट का जो आपका ओरिजिनल मार्क सर्टिफिकेट डाउनलोड किया जाता है डिजी लॉकर से, वो है तीन तीन दो हज़ार तेईस, मतलब ये आपका 2022 का है। और यहाँ पर जस्ट आप नीचे देखेंगे आपके पास सर्टिफिकेट होगा तो आप नीचे देख लीजिएगा उसमें भी जो है वो आपके कोर्ट केस के बारे में मेंशन किया गया है और यहाँ पर बोला गया है कि जो कुछ भी सुप्रीम कोर्ट का निर्णय होगा वो यहाँ पर जो है वो सीबीएसई मानेगा और वही निर्णय जो है वो आपका जो बीएड अभ्यर्थी हैं उनका जो सीटेट का प्राइमरी का पेपर है उस पर जो है वो आपका लागू होगा। यहाँ पर मामला ये हुआ कि जो 2022 का सीटेट था उसमें सभी लोग फॉर्म भरे, बीएड वाले भी प्राइमरी का फॉर्म भरे, लेकिन उसके बाद जो है आपका कोर्ट केस किया गया। फिर यहाँ पर सीबीएसई अपना पल्ला झाड़ दिया और सीबीएसई यहाँ पर पल्ला झाड़ते हुए एनसीटी पर सौंप दिया कि एनसीटी जो कुछ भी नियम लाएगी या फिर जो भी अधिसूचना लाएगी और जो भी आपका सुप्रीम कोर्ट का निर्णय होगा वो यहाँ पर सीबीएसई मानेगा और वहीं आपके सीटेट पेपर वन पे जो है वो आपका लागू रहेगा। इसका मतलब साफ है कि कल जैसे ही जो है सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर अपना फाइनल डिसीजन दिया और जो एनसीटी का अधिसूचना था कि बीएड वाले शामिल होंगे तो जैसे रद्द होता है वैसे ही सीटेट 2022 वाले और जो अभी सीटेट पेपर वन का जो बीएड वाले देंगे, आप दोनों लोगों का यहाँ पर जो है वो सीटेट पेपर वन जो है आप लोगों का यहाँ पर रद्द जो है वो आपका हो जाता है। अब यहाँ पर थोड़ा सा आप अपने से भी सोचिए कि जब आपका सीटेट पेपर वन रद्द हो जाता है, इसका मतलब यह है कि आप लोग आप लोग यहाँ पर क्या है कि आपके पास पात्रता एग्जाम नहीं है, भले ही आप क्वालिफाई हैं लेकिन रद्द हो गया तो इसका मतलब क्या है, कागज़ के टुकड़े के बराबर हो गया। तो जैसे आप लोग यहाँ पर पात्रता एग्जाम जो है आपके पास नहीं है तो आप लोग बीपीएससी प्राइमरी टीचर के लिए कैसे एलिजिबल होंगे, क्योंकि बीपीएससी प्राइमरी टीचर का जो आपका क्वालिफिकेशन है उसमें तो बोला गया है कि आपके पास पात्रता एग्जाम क्वालिफाई होना चाहिए। मान लीजिए यदि क्वालिफाई नहीं है, आप अपेयरिंग है, लेकिन जब आपका ज्वाइनिंग है उस टाइम पे आपको आपके पास पात्रता एग्जाम जो है वो आपका होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर आपके पास पात्रता एग्जाम नहीं है तो देखिए आपको यहाँ पर दिक्कत होगा। बाकी यहाँ पर देखिए अभी फिलहाल के लिए यदि हम बी टेट के बारे में बात करें, क्योंकि हम यहाँ पर सी टेट के बारे में बोल रहे हैं, सी टेट पेपर वन जो है वो बी एड अभ्यर्थियों का यहाँ पर खारिज होगा, लेकिन बी टेट को लेकर यहाँ पर हम अभी इसलिए नहीं बोलेंगे क्योंकि बी टेट आपका राज्य सरकार का है। अभी राज्य सरकार की तरफ से देखिए किस तरीके का निर्णय आता है वो थोड़ा सा समय लगेगा, लेकिन हाँ इतना यदि मान लीजिए जल्दीबाजी में कुछ भी होता है और यहाँ पर आप लोगों का सीटेट पेपर वन आपका रद्द होता है, उसके बाद भी आप लोगों का यहाँ पर एग्जाम जो है वो दिया जाता है, तो आगे जो है आपका कोर्ट में फंसेगा, नॉर्मल सी बात है फंसेगा ही। बाकी बहुत सारे लोगों का मानना है कि ये जो आपका निर्णय है वो आपका राजस्थान में ही लागू रहेगा और अदर स्टेट में नहीं, तो देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये जो आपके सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है ये आपका पूरे भारत भर के लिए लागू होगा। ये जो आपके कल के न्यूज़पेपर है यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर पूरे भारत भर में इसलिए लागू होगा क्योंकि यहाँ पर जो जो बी एड अभ्यर्थी हैं जो आप प्राइमरी में शामिल होते थे, जो आपका एन सी टी का जो एन सी टी का अधिसूचना था 2018 वाला, उसी के थ्रू तो आप लोग जो आप बी एड वाले हैं प्राइमरी में शामिल होते थे और उसी के थ्रू आप लोग यहाँ पर क्या करते थे, छः महीने का ब्रिज कोर्स करते थे। और यहाँ पर क्या हुआ कि जो आपका एनसीटी का नियम था या फिर जो कुछ भी अधिसूचना था वो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट खारिज कर दिया। तो जब सुप्रीम कोर्ट ही एनसीटी का अधिसूचना खारिज कर दिया तो नॉर्मल सी बात है आप यहाँ पर प्राइमरी के लिए कैसे एलिजिबल होंगे और यहाँ पर ब्रिज कोर्स कैसे करेंगे, क्योंकि ब्रिज कोर्स तो बीएड वालों को प्राइमरी में शामिल करने को लेकर यहाँ पर कराया जाता था, ऐसे तो कराया नहीं जाता था। जब बीएड वाले प्राइमरी में शामिल ही नहीं होंगे तो ब्रिज कोर्स आखिर में करेगा कौन और मतलब होगा भी ब्रिज कोर्स क्यों। तो यहाँ पर देखिए सभी के लिए यहाँ पर नियम जो है आपका लागू होगा, चाहे आपका बिहार हो या फिर यूपी हो या फिर जो कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी आपका स्टेट हो। बाकी यहाँ पर जो आपका मेन है बिहार को लेकर, तो यहाँ पर जो है हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। देखिए यहाँ पर क्या है कि जो आपकी बीपीएससी प्राइमरी टीचर है जो कि टोटल अस्सी हज़ार यहाँ पर पोस्ट है, तो यहाँ पर देखिए जो सरकार है, बिहार सरकार, उसके संज्ञान में भी है ये आपका सुप्रीम कोर्ट का कल का निर्णय, और बाकी जो बिहार का शिक्षा विभाग है उनके पास भी है, और जो आपका बीपीएससी है उसके पास भी ये निर्णय है। यदि हम बीपीएससी के माने तो जो बीपीएससी के चेयरमैन है या फिर जो बीपीएससी है वो यहाँ पर चाहता है कि जो बीएड वाले हैं वो यहाँ पर प्राइमरी में जो है एलिजिबल रहें। बाकी सरकार और शिक्षा विभाग का कुछ भी हम नहीं कर सकते, क्योंकि देखिए जो कुछ भी होगा वो आपके मतलब सरकार भी चाहती है कि हम उस तरीके का निर्णय लिए, निर्णय जो है वो लाएँ ताकि कोर्ट वगैरह में जो है वो आपका न फंसे, क्योंकि नॉर्मल सी बात है दोनों पक्ष आपका मजबूत है, जो बीएड वाले हैं वो भी पक्ष मजबूत है और जो डीएलएड वाले हैं उनका पक्ष और ज़्यादा मजबूत है, क्योंकि जो डीएलएड वाले हैं उनके पास सुप्रीम कोर्ट का जो है वो आपका निर्णय है। तो थोड़ा सा इसको भी लेकर जो है वो आपको यहाँ पर ध्यान देना पड़ेगा। बाकी देखिए एक दो दिन में जो है वो आपके कन्फर्म यहाँ पर पते चल जाएंगे, क्योंकि देखिए इसको लेकर जो आपका पटना का हाई कोर्ट है उसमें ऑलरेडी जो है वो आपका कोर्ट केस किया गया है, लेकिन यहाँ पर कोर्ट केस जो है वो आपका कमजोर हो, कमजोर हो जा रहा, जा रहा था सुप्रीम कोर्ट को लेकर, क्योंकि पटना हाई कोर्ट में जो आपके कोर्ट केस जाते थे वो आपके पटना हाई कोर्ट यहाँ पर बोल देता था कि जो कुछ भी एनसीटी का होगा या फिर जो भी अभी सुप्रीम कोर्ट में केस आपका पेंडिंग है, सुप्रीम कोर्ट जो यदि फाइनल डिसीजन देता है तो हम यहाँ पर जो है कुछ यहाँ पर आगे की सुनवाई हम यहाँ पर करेंगे। तो देखिए ये भी आपका पटना हाई कोर्ट का भी मतलब पटना हाई कोर्ट की तरफ से भी जो है आपका कुछ ना कुछ एक दो दिन के अंदर जो है आपको देखने को मिलेगा। बाकी जो डीएलएड के अभ्यर्थी हैं उनका यहाँ पर मानना है कि जो आपका चौबीस अगस्त है, चौबीस अगस्त से आपका बीपीएससी टीचर का एग्जाम स्टार्ट है, तो चौबीस अगस्त से पहले जो है आप लोग का, आप लोगों का पटना हाई कोर्ट से कोई स्टे वगैरह का जो है आपका ऑर्डर आ जाएगा कि जो आपकी बिहार के सातवें चरण का शिक्षक भर्ती है, जो आपका एग्जाम होने वाला है उस पर जो है आपका रोक लगाया जाए, इस तरीके से जो है आपका स्टे ऑर्डर वगैरह। बाकी नोटिफिकेशन के बारे में यहाँ पर हम बात करें और जो आपकी भर्ती प्रक्रिया को लेकर कि बहुत सारे लोगों का यहाँ पर मानना है कि जो आपका ये जो आपका सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया है अभी जो है आपका बीपीएससी टीचर का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है तो कोई दिक्कत नहीं होगा, भर्ती प्रक्रिया आपकी चल रही है तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आप लोग थोड़ा सा सोचिए बीपीएससी टीचर का आपका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, उसके बाद आपकी बीपीएससी टीचर का जो नोटिफिकेशन है उसमें कितने सारे बदलाव जो है वो आपके हुए हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपका भर्ती प्रक्रिया चले तो उस पर आपके प्रभावी नहीं होंगे, बिल्कुल यस आप लोगों का उस पर जो है आपका प्रभावी होगा, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि नोटिफिकेशन आने के बाद भी जो आपकी बीपीएससी टीचर है उसमें कितना बदलाव हुआ, कई सारे अतिरिक्त जो है आपके नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं कि आपका पचहत्तर परसेंट सीट भरा जाएगा या फिर अदर स्टेट वाले एलिजिबल होंगे या फिर अपेयरिंग वाले भी एलिजिबल होंगे, एक्स वाई जेड इस तरीके का बहुत सारे नोटिफिकेशन कंप्लीट आपका नोटिफिकेशन जारी करने के बाद भी जो है आपका नोटिफिकेशन आया था। और यहाँ पर जो भर्ती प्रक्रिया बोल रहे हैं तो देखिए राजस्थान में भी उसी तरीके का मामला हुआ था, बीएड वाले भी यहाँ पर प्राइमरी में जो है वो शामिल हुए। फिर उसके बाद इनका यहाँ पर क्या हुआ कि जब आपकी नौकरी की समय आया, ज्वाइनिंग का टाइम आया, तो उस टाइम पे यहाँ पर क्या हुआ कि राजस्थान हाई कोर्ट ने बाहर कर दिया, जो कि उसी टाइम पे बाहर हुए, फिर आज तक बाहर ही होते रह गए, रह गए। फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट भी यहाँ पर बाहर जो है कर दिया। सीटेट 2022 में भी इसी तरीके से हुआ था, बीएड वाले भी प्राइमरी का फॉर्म भरे थे, फिर उसके बाद कोर्ट केस हुआ और जो आपका रिजल्ट आया, रिजल्ट तो आप लोग का जारी किया गया, लेकिन उसके रिजल्ट में साफ साफ बोला गया कि सुप्रीम कोर्ट कोई उस तरीके का निर्णय देता है या फिर उस तरीके का कोई डिसीजन देता है तो आप लोगों का सीटेट का पेपर वन जो है आप लोगों का यहाँ पर रद्द हो जाएगा। ऐसा जो है आपने अपने सर्टिफिकेट में जो है आपका सीटेट का 2022 का होगा, तो आप लोग अपने सर्टिफिकेट में जो है वो चेक कर लीजिएगा। यूपीटीटी 2021 में भी यही मामला हुआ था।
बीएड वाले भी प्राइमरी में एलिजिबल हुए, प्राइमरी का फॉर्म भरे, लेकिन जैसे आपका रिजल्ट जारी होने वाला था तो उस टाइम पे भी जो है आपके इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो है आपके कोर्ट केस किया गया। फिर कोर्ट केस होने के बाद यहाँ पर क्या किया कि जो आपके इलाहाबाद हाई कोर्ट है, ये यहाँ पर क्या किया कि सभी का जो आपका सर्टिफिकेट होता है वो यहाँ पर जारी करने पर रोक लगा दिया, जो कि यहाँ पर मतलब और फिर यहाँ पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी यही बोला कि जो कुछ भी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन होगा उसके बाद ही इलाहाबाद हाई कोर्ट वही डिसीजन जो है वो आपका मानेगा। तो ये भी उसी तरीके से हुआ। और जो आपका K V S P R T का आप लोगों को सभी लोग पता है कि K V S P R T का आपका कब का एग्जाम हुआ दो हज़ार बाईस का, लेकिन अभी तक आपका रिजल्ट नहीं आया। क्यों रिजल्ट नहीं आया? यही आपका जो बीएड और डीएलएड का मामला था सुप्रीम कोर्ट को लेकर, तो वहीं और जल्द ही जो है आपका K V S P R T का भी रिजल्ट देखने को मिलेगा बीएड वालों को यहाँ पर बाहर कर को कर ए, मतलब बाहर होने के बाद। तो देखिए ये सभी जो आपके मामले हैं, ये आपका भर्ती प्रक्रिया हो या फिर जो आपका पात्रता एग्जाम हो, मतलब एक तरीके से जो आपकी प्रक्रिया है वो आपकी चल रही थी और इसका भी नोटिफिकेशन आपका जारी किया गया था। तो इस चीज़ को लेकर आप लोग मतलब बिल्कुल भी ये ना सोचें कि आपकी भर्ती प्रक्रिया चली है तो बीपीएससी टीचर में जो है कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। एक दो दिन में जो है आपको कुछ ना कुछ अपडेट जो है आपको देखने को मिलेगा। हो सकता है कि आज आपका शनिवार है, सैटरडे है, तो उस तरीके का आपका नोटिफिकेशन जारी किया जाए। बाकी कल संडे है तो कल ऑफिस आप, आपका बंद रहता है। बाकी उसके बाद जो है आपको जल्द ही कुछ ना कुछ अपडेट जो है आपको देखने को मिलेगा। या तो बिहार सरकार बोले कि हम यहाँ पर शामिल करेंगे इस तरीके से एक्स वाई जेड जो कुछ भी नियम कानून वगैरह रहता है, या फिर बिहार सरकार बोले कि हम इस पर विचार करेंगे या फिर विमर्श करेंगे। देखिए इन मतलब जो बिहार सरकार है वो भी अपने स्तर से जो उनके विभाग के अधिकारी होते हैं या फिर जो भी उनके गवर्नमेंट वकील होते हैं उनसे उन लोग सलाह ले रहे हैं कि कोई आगे आने वाले समय में कोई उस तरीके का पेचीदा या फिर मामला जो है वो आपके कोर्ट वगैरह में न फंसे। बाकी Exam Date को लेकर तो देखिए एग्जाम आपका कैंसिल नहीं होगा, नॉर्मल सी बात है, भर्ती प्रक्रिया आपकी रद्द नहीं होगी। लेकिन हाँ आपके चांस बन है कि इस तरीके का मामला जो है यदि जाता है तो उन लोग यहाँ पर क्या करेंगे कि Exam Date जो है आपके आगे बढ़ने का जो है आपका चांस है। और देखिए मेरा मानना है कि Exam Date आगे बढ़े तो सही चीज़ है, क्योंकि देखिए जल्दीबाजी में कुछ भी करना सही नहीं है। क्योंकि यदि मान लीजिए जल्दीबाजी में अभी यहाँ पर क्या किया जाता है कि बीएड वालों का भी एग्जाम दे दिया जाता है, लेकिन आप लोग इतना मतलब मत सोचिएगा कि हम लोग यहाँ पर एग्जाम दे देंगे तो हम लोग का यहाँ पर ज्वाइनिंग हो जाएगा। बिहार सरकार बहुत अच्छी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए जो कुछ भी आपका निर्णय होगा कोर्ट के अधीन होगा। यदि मान लीजिए बिहार सरकार जल्दीबाजी में आप लोग को शामिल कर लेती है और यहाँ पर मान लीजिए पटना हाई कोर्ट जो है वो अपना निर्णय भी दे देता है कि बीएड वालों को हम यहाँ पर शामिल करेंगे, लेकिन फिर यदि मान लीजिए आप लोगों का सुप्रीम कोर्ट में मामला चला जाता है और नॉर्मल सी बात है पटना हाई कोर्ट ऐसे कैसे करेगा कि सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय है उसे यहाँ पर खारिज कर देगा, ऐसा तो हो नहीं सकता है। तो इसलिए बहुत मुश्किल होगा यदि मान लीजिए बिहार सरकार जल्दीबाजी में शामिल कर लेती है तो भी यहाँ पर दिक्कत होगा। तो मैं यही कहूँगा कि मतलब मेरा यदि मानना है कि बिहार सरकार यदि चाहे कि थोड़ा सा Exam Date आगे बढ़ाकर अच्छे तरीके से इस पर विचार कर कर उस तरीके का नियम या फिर कानून लाकर जो है इस तरीके से करते हैं तो सही रहेगा, ताकि आगे आने वाले समय में कोई दिक्कत ना हो। नॉर्मल सी बात है, आप यदि बीएड अभ्यर्थी हैं और आप यदि यहाँ पर क्या करते हैं कि आप लोग यदि यहाँ पर पेपर दे देते हैं, फिर उसके बाद आपका भर्ती जो है आगे जाकर फंस जाता है, फिर आगे जाने के बाद बीएड वाले प्राइमरी से बाहर हो जाते हैं, जिस तरीके से आपका राजस्थान में हुआ है, तो उस टाइम पर और ज़्यादा जो है आप लोगों को यहाँ पर दिक्कत जो है होगा। तो देखिए यहाँ पर क्या है, कि बहुत सारे लोगों का ये भी मानना है कि सरकार चाहेगी तो बीएड वालों को शामिल कर लेगी। तो देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि सरकार से भी बड़ा आपके सुप्रीम कोर्ट है। क्योंकि यदि मान लीजिए सरकार जल्दीबाजी में शामिल कर लेती है तो कोर्ट में जो है वो आपका पक्का है कि कोर्ट में जो है वो आपका भर्ती का मामला फंस जाएगा, और भर्ती का मामला फंसेगा तो फिर उसके बाद कितना समय लगेगा। आप राजस्थान और ये जो आपका बीएड और बीटीसी का मामला है ये आपका 2021 का मामला है और आज आपका 2023 आधे से अधिक जो है वो आपका बीत गया। तो देखिए यही जो आपके निर्णय हैं और जो आपके बिहार के सातवें चरण के शिक्षक भर्ती है उसको लेकर यही जो है वो आपका निर्णय है। बाकी विशेषाधिकार हो या फिर जो, जो कुछ भी एक्स वाई जेड हो, देखिए उसको लेकर यदि सरकार जल्दीबाजी में करेगी तो जो डीएलएड अभ्यर्थी हैं वो, वो भी तो मतलब जाएंगे, क्योंकि उनके भी तो हक की बात है, क्योंकि उनका मतलब उसी को लेकर तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट जो है वो यहाँ पर बोला है कि बीएड वालों को गलत तरीके से यहाँ पर प्राइमरी में जो है वो शामिल किया गया है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट आपका यहाँ पर बाहर जो है वो की गई है। बाकी एक दो दिन का आप इंतजार करिए, एक दो दिन में जो है आपके क्लियर हो जाएंगे बिहार के शिक्षक भर्ती को लेकर भी। बाकी यहाँ पर जो आपके सुप्रीम कोर्ट का निर्णय था, बाकी सीटेट का क्या था और किस तरीके से, उसको हम यहाँ पर जो है वो यहाँ पर मेंशन किए हैं। बाकी जो कोई भी अपडेट होगा हम शेयर कर देंगे, टेलीग्राम से भी आप जुड़ जाएगा, कमेंट बॉक्स में जो है आपको टेलीग्राम का लिंक देखने को मिलेगा। बाकी आप भी सीटेट, यूपी टेट या फिर डीएसएसबी या फिर बिहार का सातवें चरण का शिक्षक भर्ती हो, मेरे कहने का मतलब यह है कि आप शिक्षक जगत से जुड़े हैं या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप तैयारी करते हैं तो इस platform right to education Sonbhadra को आप यहाँ पर सब्सक्राइब जो है कर लीजिएगा। बाकी मैं यही कहूँगा कि आप लोग यहाँ पर तैयारी जो है अपना करते रहेगा, क्योंकि हो सकता है कि जल्दीबाजी में सरकार चाहे कि हम पेपर ही कंडक्ट कराएं या फिर इसको इग्नोर करती है, या फिर जो डीएलएड अभ्यर्थी हैं पटना हाई कोर्ट में केस वगैरह करते हैं, लेकिन आपका जो डेट वगैरह है आपके एग्जाम के बाद मिलता है, तो तब तक जो है आपका एग्जाम हो जाएगा। तो इसलिए आप पूरा फोकस करिए कि तैयारी में रहिए। बाकी जो कोई भी अपडेट होता है वो तो आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म से जो है वो आपके शेयर कर ही दिए जाते हैं। तो यही अपडेट है, बाकी जो कोई भी अपडेट होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, हम शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all best, thank you for listening, God bless you all, thank you.